चलिए हम लोग देखने की कोशिश करेंगे इता दिन से हम लोग ने calculation of mean देखने कोशिश करी और mean किस तरह से calculate करते हैं यह मैं आप लोगों को पता रहा था कि individual series में discrete series में और continuous series में किस तरह से हम लोग mean calculate करते हैं next central tendency के ऊपर आए जिनको कहा जाता है median तो mean, median mode यह तीन central tendency है measures of central tendency हैं जिसमें हम लोग में mean कैसे calculate करते हैं वो मैं आप लोगों को बता दिया आज हम लोग देखेंगे कि median किस तरह से calculate करते हैं जब हमारे पास different different series present रहेंगे तब तो सबसे पहले मैं आप लोगों को calculation of median in individual series दिखाने की कोशिश करूँगा क्या calculation of median in individual series क्याने का अर्थ यह है कि जब आपके पास केवल और केवल individual series दिया हुआ है तो आप किस तरह से median calculate करेंगे example के तोर पर मैं क्या बोल सकता हूं कि आप लोगों के पास तो example के तोर पर आप लोगों के पास एक variable है जिसके data दिये हुए तो कितने data दिये हुए पहले गिल लेंगे आप लोग वन टो त्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन देटा आप लोगों को दिये हैं किसी variable के और यह जो है यह individual series कहलाएगा इसमें अगर आप से कोई पूछ है कि आपको मीडियन कैलकुलेट करना है तब आपकी इस तरह से कैलकुलेट करेंगे तो सबसे पहले आपको step जो होगा important step मीडियन कैलकुलेशन करने में वह है अरेंज देटा या इन असेंडिंग या फिर दिसेंडिंग ओडर देखो आप असेंडिंग ओडर में या डिसेंडिंग ओडर दोनों में से एक में आप लोग इन डेटास को अरेंज कर सकते आंसर दोनों में ही बराबर या सेम आता है ठीक है तो मैं सबसे पहले 3 तो मैं ऐसेंडिंग ऑडर में ती अज़्सेंडिंग से पीकल कोलं कर ली का सीरियल लूंबर में लिक लिए और ascending order है यह जो calculation है यह calculation है जब individual series दिया गया है और जब data है odd number पर देखो आपके पास data कितने? 9 तो 9 एक odd number होता है A 1 3 5 7 9 यह सब odd numbers कहलाते है 2 4 6 8 10 यह even numbers कहलाते है तो जब data even number में होगा तब उसके लिए हम लोग दूसरे formula यूस करेंगे या दूसरा तरीका या फिर थोड़ा सा changes है बस वह आपन लोग आगे एक example में समझ पाएंगे तो अगर मैं इन में देखने की कुशिश करूँ तो सबसे चोड़ा number जो है वो 10 दिख रहा है 2 10 है हमारे पास उसके बाद आता हमारे पास 11 मैं arrange करते जा रहा हूँ ना ठीक है इसके बाद हमारे पास आया 12 1 में 10 2, 3, 4, 5 5 में हमारे पास आया 11 के बाद 12 12 के बाद है 15 ठीक 15 के बाद हमारे पास आया 17 17 2 17 है दिख सकते है 17 17 इसके बाद है हमारे पास 18 उसके बाद हमारे पास 19 तो सबसे पहला काम मेरा क्या हुआ कि मैं सबसे पहले जो भी individual series है उसको मैं arrange कर दूँगा किस पे ascending order में ascending order में arrange करने के बाद मैं next step मेरा होगा एक formula जिसका नाम जिसमें हम लोग median को locate करने की कोशिश करेंगे अब जिसका answer आएगा तब आपको समझ में यह भी आ जाएगा कि median क्या होता है ठीक है calculate कर लेते हैं हमको median locate करना है ठीक उसके लिए आप use करोगे formula n plus 1 divided by 2 n क्या है आपके number of observations है आपके number of observations किते है 9 ठीक है चलिए तो 9 n हो गया plus 1 divided by 2 divided by 2 equal to 5 तो इन डेटा में जो 5th number का है ascending order में arrange करने के बाद वही आपका median है तो 5th number कौन सा है 1,2,3,4,5th number 5th number में हमारा कौन सा data है 15 तो हमारा median क्या होगा 15 अब आप 15 median को ध्यान से देखिए यह data ऐसा है जो पूरे यह data दिया गया है यह पूरे set of data को 2 equal भाग में बाट रहा है कहने का मतलब है 15 लेंगे तो उस तरफ 4 data है और इस तरफ 4 data है तो median क्या होता है इस उस set of data में यह data दिया गया है उसमें एक ऐसा number जो पूरे data को दो भाग में बाट दे वो कहलाएगा आपका median जब हमारे पास odd set of observations रहेंगे जैसे इस case में 9 है तब आपको formula या median को locate करना है n plus 1 divided by 2 में ठीक तो यह individual series में कैस तरह से median calculate करते हैं यह मैं आप लोगों को पता है एक example देखते हैं जिसमें set of data जो है इसमें number of observations है वो even number है उसमें हम लोग median को कैसे locate करेंगे और कैसे calculate करेंगे तो median का आपको idea हुआ कि अगर ऐसा data जो पूरे data set of data को दो equal भाग में बाट रहे जैसे कि 15 तो equal 4 भाग में बाट रहा है इस पूरे data को ठीक तो 15 क्या होगा इसके लिए median है even number पे तो आप लोग देखने की कोशिश करते है set of data एक कोई एक variable है जिसमें 4, 5.7, 3.9, 4.2, 6.6, 7, 7.9, 8, 9, 10 यह पूरे data दिये हुए ठीक है तो आपको बताना यह है कि इसका median क्या होगा अब आप इसको ध्यान से देखेंगे तो अगर number of observations देखेंगे वैसा ही sequences को आप follow करेंगे सबसे पहले step होगा कि आपको arrange करना है arrange the data in ascending या descending order फिलाल मैंने क्या किया है इस पूरे set of data को serial wise ascending order में arrange कर दिया है मतलब छोटे से ले करके बड़े की तरफ या increasing order भी बोल सकते हैं आप लोग तो first आप मैंने 3.5 उसके बाद 4, 4.2, 5.7, 6.6 7, 7.9, 8, 9, 10 यह इस तरह से मैंने ascending order में arrange कर दिया है second जो है आपको locate करना है median को location of median देखूंगा तो मेरे पास क्या formula आएगा आपको उसी तरह से calculate करना है जिस प्रकार से हमने odd observations के लिए किया था इदा number of observations कितने हो जाएंगे 10 plus 1 divided by 2 क्योंकि 10 observations है देख सकते हैं तो 11 by 2 यह होगा 5.5 अब आपको बताना है जो serial number 5.5 या item 5.5 है वो आपका क्या है median तो आप serial number में जाएंगे तो 5.5 ऐसा कुछ तो है नहीं हमारे पास तब क्या करें तब median निकालने में हमको दोवीदा हो जाती है तो कहने करता है 5 से 5.5 जो है वो 5 और 6 के बीच पर आएगा यहां पर आमा चाहिए तो अब इसके सामने हमाले पास दो नमबर दिख रहे हैं 5 के आगे हम लोगों को 6.6 दिख रहे है और 7 दिख रहे है अब इन में से हम confused होगा कि हम यह वाला 5 ले कि इसके आगे वाला 6 ले यह हम confused होगे तो median क्या होगा तब आपको क्या करना है जब यह स्थिति आए तब आपको पांचवे नमबर का आइटम का जो data है और 6 नमबर का जो आइटम का data है उन दोनों को आप सम कर देंगे और divide by 2 कर देंगे क्या करूंगा मैं जो 5 आइटम है data होगा वही होगा लेकिन 5.5 ऐसा कुछ है नहीं हमारे पास तब क्या करेंगे 5 आइटम 6 आइटम के data को सम करके divided by 2 कर देंगे तो मेरे पास फिलाल अभी 6.65 आइटम है और 6 आइटम 7 है इसको मैं 2 से divide कर दूंगा तो 6.6 प्लस 7 13.6 होता है इसको मैं divide by 2 कर दूंगा तो मेरे पास जो data आएगा वो आएगा लगभग 6.8 तो जो मेरा median होगा वो होगा 6.8 तो इस तरह से हम लोग even observations रहेंगे तो हम लोग formula लोकेट तो करेंगे n प्लस 1 divided by 2 से लेकिन even के case में हम लोगों को जो मीड़ वाल इस्तिती आ रही है उसमें उसके पहले वाला data प्लस उसके बाद वाला data दोनों को प्लस करके उसको half divided by 2 कर देना है जो answer आएगा आपका median आएगा next हम लोग देखते हैं कि calculation of median in discrete series कैसे करते हैं